जेपूर की चाक्सू के तिगारिय रोड पर एक मिलावटी तेल बनाने के कारखाने पर मंगलवाज सुबह जेपूर डियस्टी टीम ने दबिश देकर भारी मात्रव में तयार तेल सही तलग अलग ब्रांड के रैपर और खाली बोतले जब्त की गई डियस्टी टीम से मिली जानकारिक अनुसार तेल बनाने के कारखाने पर कारवई के दोरान बड़ी मात्रव में तयार किये हुए तेल के साथ ड्रम और सेकडो टन सहीत हजारों के संख्या में खाली बोतले मिली हैं वही कारखाने में सरसो के विविन नामी ब्रांड के रेपर मिले हैं जानकरी के अनुसार कारखाने में पॉम ओईल से सरसो का तेल तयार कर नामी ब्रांड के रेपर लवा कर इन सहीत बोतलों में पेकिंग की जाती थी कारखाने में भारी मातरव में निकली तेल तयार करने के उपकरन साइट सामान भी भिले है B.S.C. टीम ने कारवाई की सूचना चाकसू पलीस को दी है चाकसू पलीस ने चिकिस्सा और स्वास्ति विभाग की टीम को मोके पर बुलाकर सेंपलिंग की कारवाई करवाई वही पलीस द्वारा कारखाने के संचालक के खिलाफ की मुकदमा दर्स कराने की कारवाई करने की जानकारी मिली है चाकसू एसो चो बुरी सिंग ने बताया की पलीस द्वारा मोके पर कारवाई की जा रही है वही कारवाही में जेपूर कमिश्रेट की डीस्टी टीम के कॉंस्टेबल ओम प्रकाश मीना और जीत राम की एहम भूमिका रही है